हेलो फ्रेंड्स वार्कम टू माय यूट्यूब चनल लाइफ केर टेली टेप्स फ्रेंड्स आज में इस वीडियो में आपको सिर्की जूँ खत्म करने के बहुती आसान से खरेलू नुस्के बताऊंगे जिनके मदद से आप अपने सिर्की जूँ को बहुती आसानी से और बह करने के लिए सबी उपायों में बहुत ही अच्छा उपाय है क्योंकि कपूर की खुश्वू से जो जूएं हैं वह सांस नहीं ले पाते और जल्द ही मर जाते हैं और इसके लावा यह बहुत ही सस्ता उपचार है और जो इसमें हम नारियल का तेल ले रहे हैं जो कि आपके बालों को पोशन देगा आपके बालों को सिल्की लंबा काला बनाने में काफी मदद करेगा इस मिश्रण को बनाने के लिए नारियल के तेल में थोड़ा सा चुटकी भर कपूर मिलाकर अच्छे से मिश्रण त्यार करें और उस मिश्रण को अपने बालों में एपलाई करें ऐसा करने से आपके बालों में जितने भी जूए और लीख है वो सभी मर जाएंगी इस देल को अप्लाई करने के बाद एक कंगी की मदब से अपने बालों को अच्छे से कंगी करें ऐसा करने से आपके बालों में जो मरी जूएं वो बाहर निकल जाएंगी और ऐसा करने के बा बहुती अच्छा उपाय है तो इसके लिए प्याश को पीज कर उसका रस निकाल ले और फिर उसका रस को 10-15 मिलट के लिए अपने बालों में एप्लाई करें प्याश की बदबू से चुएं सिर में सांस नहीं ले पाएंगे और वो मर जाएंगे तो ये उपाय बहुती अच्छा और सस्ता उपाय है अगला उपाय है लहसुन और नीबू का रस लहसुन और नीबू का रस भी बालों की जोको खत्म करने में ये बहुती अच्छा उपच बालों को दूदें, इस उपाय को वीक में दो बार कर सकती है, यह आपके चिर की जूमों और लीकों को खत्म करने में बहुत इफ़ेक्टिब नुसका है। इसके लावा आप नमक का इस्तेमाल भी कर सकती हैं तो इसके लिए नमक और उसमें थुरा सा सिर्का मिलाकर अपने बालों में एप्लाई करें और लगबद एक दियर घंटे के लिए छोड़ दें ऐसा करने से आपके बालों की जूँ खत्म हो जाएंगी तो फ्रेंट्स मैंने जो इस वीडियो में नुसके बताए हैं इन नुसकों को आजमा कर आप अपने बालों के जूँ को तुरंत ही खत्म कर सकते हैं तो आप में नुस्कों को जरूर आजमाईए और इन्हें जब तक ट्राइ करें जब तक आपके वालों से जू पूरी तरह से खत्म नहीं हो जाते और अगर आपको इस वीडियो पसंद आया है तो इस लाइक और शियर करना मत गुलिए और मेरे धिर सारे वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाले और भी नएने वीडियो नएने अबेट से आपको मिल सकें तब तक के लिए बूबाई